अबी तक आपने मेरे चैनल को सब्स्ट्राइब नहीं किया तो तुरंती सब्स्ट्राइब कीजे और साथ में और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी तबादीजे ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुचे यह है दोस्तों All New Kia Sonnet HTX Plus Turbo IMT जो की Tech Line का Top In Variant है इससे उपर आपको Dual Tone मिल जाता है जो की 10,000 एक्सपेंसिव है वहीं इसकी Pricing की बात करें तो इसकी प्राइस जाती है 11.65,100 रूम प्राइस दिल्ली वहीं इसकी On Road प्राइस है 13.34,000 Front Profile में Head Lamp Unit के अगर हम बात करें तो आपको बहुती सांदर Heartbeat LED DRL with Integrated Indicator के सांद मिल जाते हैं और वहीं Crown Jewel LED Head Lamp आपको प्रोवाइट किया गए है कट के बीचों बीच दिया गहा है किया का लोगों दोनों और क्रेक्टर लाइन्स मिल जाते हैं और कंपनी इसमें Offer कर रही है 3 years और unlimited किलोमेटर की स्टेंडर वारंटी जहां तक डाइमेंस की बात करें तो साइट प्रोवाइल के अगर हम बात करें तो यहां पर आपको बहुती सांदार डियोल टोन डाइमंड कट अलोई वील 16 इंच के प्रोवाइट किया गए है और वील साइज है 215,60,R16 जैसे कि आप यहां पर देख पारे हो और चारो और body cladding प्रोवाइट किया गए है जो कि इसके SUV स्टांस को बढ़ा देते हैं वार्बियम आपको body clad और LED tone indicator के साथ दिया गए है एक बार check out कर लिजीगा और इसके अलावा आपको इसमें मिल जाते है electric sunroof जैसे कि आप यहां पर देख पारे हो और floating roof rail silver और black combination में इसमें dual tone का भी option आपको मिल जाते हैं उसके लिए आपको 10,000 और खर्च करने पड़ेंगे चलिए अब इसके rear profile की बात करें उससे पहले मैं बात करना चाहूँगा आपको front में disc and rear में drum brake मिलते हैं suspension की बात करें तो front में magperson strut and rear में twist beam with coil spring और rear profile में आपको यहां पे मिल जाते हैं सबसे उपर सागफिल एंटिना, integrated spoiler with high mounted stop lamp, defogger and rear wiper और बहुती सांदार यहां पे heartbeat LED tail lamp प्रूबाइट किया गए हैं जैसे कि आप यहां पे देख पारे हो काफी सांदार इसका look और वहीं tail gate की बीचो बीच किया का logo just उसके उपर reverse parking camera यहां पे प्रूबाइट किया गए है और tail gate के left side sonet की waging और right side आपको engine की waging आपे प्रूबाइट किया गए है TGDI इसके लवार rear bumper के दोनों reflectors उसके उपर reverse parking sensors और बहुती सांदार silver color के यहां पे skid plate दिया गया है front profile की तरह और piano black finish inserts दिये गए हैं जैसे कि आप यहां पे देख पार हो चलिए अब बात करते हैं इसके interior की तो यहां पे आपको मिल जाते है keyless entry और सबसे पहले हम बात करेंगे front door की और front door में black and beach combination यहां पर देखने को मिलता है और यहां पर यहां पर आपको यहां पर देखने को मिलता है बोस के speaker वन लीटर का बोटर होडर और यहां पर दिया गया है Twitter चलिए इंटेर के अगर हम बात करें तो यहां पर all new black and beach combination में seats मिल जाते है हाइट ड्राइबर सीट यहां पर प्रोबाइट किया गया है और हाइट एड्जेस्टेबल headrest एक बार चेक आउट किजिए इसका dashboard layout काफी premium black and beach combination में बहुत ही सांदार इसका dashboard layout steering wheel के right side push start stop button headlamp label और जैसे कि आइम्टी वेरिंट इसमें accelerator and brake दिया गया है और dead pedal यहां पी मिल जाते हैं चलिए अंदर बैठते हो और बात करते हैं center console की तो यहां पर आपको मिल जाते हैं बहुत ही सांदार armrest और उसके नीचे आपको storage देखने को मिलता है और यहां पे two cup holder chrome finish में handbrake और यहां पे six speed intelligent manual transmission चारों तरफ आपको silver finish देखने को मिलता है वैल बोर्ट का charging socket USB port और wireless यहां पे mobile charging automatic climate control के साथ hazard lamp और वर्टिकल AC wind silver finish में बहुत ही सांदार और यहां पे 10.25 इंच का floating touch screen import and wind system जो कि support करता है apple carplay android auto bluetooth connectivity navigation radio fm aux and USB को इसके लावे UVO connected car with OTA features को भी support करता है और वहीं इसमें मिल जाते हैं आपको बहुत ही सांदा digital instrument cluster जिसमें आपको drive assist related सारी information digitally मिल जाती है जो कि इस segment में amazing design के साथ base है और यहां पे आपको flat bottom, tiltable, leather wrapped steering wheel मिल जाते हैं जिसके left side audio mounted control and right side cruise control की सुवीदा दिया गया है यह बीच में किया का logo, co-passenger side vanity mirror provide किया गया है जैसे कि आप यहां पे देख पारे हो, middle में दिया गया है, sunglass holder के साथ, cabin light, halogen bulb के साथ electric sunroop के control यहां पे provide किया गया है जैसे कि आप यहां पे देख पारे हो, और driver side कोई भी vanity mirror यहां पे provide नहीं किया गया है और चलिए, electric sunroop के अगर हम बात करें तो एक बार check out कर लिजीगा काफी premium features में से एक है, जो कि आजकल के young generation की पहले पसंद है चलिए अब बात करते हैं इसके storages की, तो यहां पे आपको glove box check out करा देता हूँ just a sufficient space इसमें आपको provide किया गया है और यहां पे dashboard layout काफी अच्छी खासी यहां पे premium लगने वाला है चलिए बात करते हैं इसके rear cabin comfort की, तो सबसे पहले rear door की बात करें तो यहां पे front door की तरही, यहां पे black and beach combination दिया गया है power window के control grab handle पे दिया गया है, silver finish और यहां पे आपको मिल जाते हैं उसके speaker, one liter का water holder, चलिए अब बात करते हैं इसके rear cabin comfort की, तो यहां पे black and beach combination में आपको provide किया गया है seat's height adjustable headrest बीच में आपको दिया गया है, armrest with two का फोल्डर, कापी premium, प्रीमियम चलिए अंदर बैठते हैं और बात करते हैं इसके leg room, head room की cabin comfort की, तो driver side and co passenger side, seat के पीचे आपको magazine pocket बे मिल जाता है leg room की अगर हम बात करें तो यहां पे आपको बहुत ही अच्छी खासी जग़ा मिलने वाली है, कोई भी दिक्कत नहीं हुने वाली है, वहीं head room की बात करें तो आप एक बार check out कीजिए, काफी अच्छी खासी जग़ा रहने वाली है solder room के अगर हम बात करें तो थोड़ी दिक्कत हो सकती है यहाँ पे और rear seat से front के और देखें तो dashboard का layout एक बार check out कर लेजीगा black and peach combination में काफी premium लगने वाला है और इसके साथे rear passengers के लिए rear AC wind यहाँ पे provide किया गए है और air purifier with the virus protection यहाँ पे provide किया गए है जो कि इस pandemic situation में एक essential features में से एक है चलिए बात करते हैं इसके boot space की तो Kia Sonate में आपको 392 लीटर का boot space provide किया गए है और जहां तक spare wheel की बात करें तो just इसके underneath आपको spare wheel भी यहाँ पे provide किया गए है steel wheel में और इससे related tools दिया गए है और इसमें provide किया गए है BS6 compliant 1 liter 3 cylinder TGDI turbo charge petrol engine power performance की बात करें तो 118.36 BHP की power 6000 rp and 172 nm का peak talk generate करता है 4000 rp transmission आपको मिल जाते है 6 speed IMT gearbox और वही mileage की बात करें तो company claim करती है 18.2 kmp की mileage जहां तक safety features की बात करें तो इस variant में आपको मिलते है dual airbag, ABS with EBD, reverse parking sensors, reverse parking camera, seat belt reminder, driver side and co passenger side, keyless entry, push start and stop button, isopic child seat increase, pre-tentional and force limiter seat belt, engine immobilizer, front impact beam, side impact beam, anti-thep device, high line, tire pressure monitoring system, emergency stop signal, auto head lamps, inside door handle override, passenger seat belt reminder, speed sensing, auto door lock जैसे premium safety features प्रोवाइट किये गये हैं ये थी दोस्तों complete walk around review किया solid STX plus turbo IMT variant के आपको कैसे लगी नीचे comment section में जरूर बताएगा और एक like तो बनता है आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में तब तक के लिए thank you, धन्यवाद, जैहिंद